हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Honda Adventure 150 के बारे में। दोस्तों पहले भी होंडा के ऑलरेडी कई स्कूटर चल रहे हैं, सबसे ज़्यादा बिकने वाला स्कूटर है होंडा एक्टिवा और उसी वजह से इंडिया में टू व्हीलर में अगर देखा जाए तो होंडा की सबसे ज़्यादा सेल है। लेकिन अब मार्केट में 2021 से पहले पहले मार्केट में एक और स्कूटर होंडा ला रही है, उसका नाम है Honda ADV 150। ये दोस्तों देखा जाए तो ये एक adventure scooter है, आप इसको ऑफ रोडिंग के लिए, स्पेशली फॉर ऑफ रोडिंग के लिए बनाया गया है और बाकी आप सिटी में भी चला सकते हैं। इसके लुक्स काफ़ी ज़्यादा स्टनिंग है देखने में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हेमंत भट्ट और आप देख रहे हैं Moto Dost. तो दोस्तों जैसे मैं आपको बता चुका हूं कि ये स्कूटर आपका 2021 से पहले पहले मार्केट में यानी इंडियन मार्केट में आ जाएगा। लेकिन अभी अगर हम बात करें Price की तो देखिए अमेरिका के अकॉर्डिंगली हम इसका Price लगाते हैं तो इसका Price काफ़ी ज़्यादा यानी तीन लाख अट्ठाईस हज़ार बनता है। लेकिन देखिए दोस्तों इंडिया में अगर इतने महंगे में आएगा तो ऑब्वियसली बात है नहीं बिकेगा। इतने में तो के टी एम बुलेट जैसी बाइकें आ जाती हैं, यानी आप सिक्स फिफ्टी तक ले सकते हैं रॉयल इनफील्ड की। तो यार ऐसे में ये स्कूटर नहीं बिकेगा। यानी जो ये स्कूटर है अराउंड राउंड डेढ़ लाख की कीमत में आएगा। जो मेरा आइडिया है और जो एक्सपर्ट्स का आइडिया है वो डेढ़ लाख का आइडिया है, यानी जो इंडियन मार्केट में ये आपको डेढ़ लाख रुपए तक में आपको ईजिली मिल जाएगा। तो अगर बात करें डिजाइन की तो दोस्तों इसका जो डिजाइन है वो ओरिजिनल नहीं है, वो इंस्पायर्ड है, लेकिन कहीं और से कॉपी नहीं किया है। कंपनी ने अपने ही एक मॉडल से कॉपी किया है, यानी एक super scooter से कॉपी किया है। वो स्कूटर है एडवेंचर एक्स के नाम से, जिसमें साढ़े सात सौ सीसी का इंजन लगा हुआ है और इसमें आपको डेढ़ सौ सीसी का इंजन मिलेगा। तो यानी इंजन का काफ़ी ज़्यादा फर्क है, यानी डिज़ाइन लगभग आपको वैसा मिल जाएगा, फीचर्स भी आपको मिल जाएंगे, लेकिन इंजन साढ़े सात सौ और डेढ़ सौ में काफ़ी ज़्यादा फर्क होता है। तो दोस्तों इसके अलावा बात करें इंजन स्पेसिफिकेशन की तो दोस्तों इसमें आपको 149 सीसी का single cylinder liquid cooled fuel injected engine आपको मिलेगा, जो आपको 14.3 bhp की पावर देगा और 13.8 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। दोस्तों इसके और फीचर भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त हैं। दोस्तों इसमें आपको एलईडी हेडलैम्प मिलेगा विद डीआरएल, इसमें आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी, एडजस्टेबल विंड स्क्रीन मिलेगी, टेम्पर्ड हैंडल बार मिलेगा, फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा जिसमें आपको date time, oil changing indicator भी मिलेगा, ट्रिप मीटर भी मिलेगा, आपको आउटडोर टेम्परेचर भी मिलेगा, बैटरी इंडिकेटर भी मिलेगा, एवरेज फ्यूल कंजप्शन भी मिलेगा। यानी काफ़ी चीज़ें आपको इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल में मिलने वाली हैं और इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल काफ़ी ज़्यादा देखने में ज़बरदस्त है। उसके अलावा बात करें दोस्तों फ्रंट में आपको 240 mm का फ्रंट वेवी डिस्क मिलेगा जो एबीएस के साथ मिलेगा और रेयर में 220 mm का रेयर डिस्क मिलेगा, वो भी वेवी ही रहेगा। और इसके साथ साथ आपको हैजार्ड लाइट मिलेगी। अगर हम बात करें फ्रंट सस्पेंशन की तो वो टेलीस्कोप रहेगा, रेयर सस्पेंशन की बात करें तो गैस चार्ज सस्पेंशन आपको मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों वाइड टायर मिल रहे हैं। ऑब्वियस सी बात है अगर आप ऑफ रोडिंग करने वाले हैं तो वाइड टायर तो कंपलसरी है। इसके अलावा दोस्तों बात करें तो आपको इसमें एंटी थीफ्ट अलार्म मिलेगा, 28 लीटर का अंडर सीट स्टोरेज मिलेगी और आपको फ्रंट में अगर हम बात करें तो 2 लीटर की स्टोरेज कैपेसिटी मिलेगी, जिसमें आप यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी आपको साथ ही साथ मिलेगा। तो ओवरऑल स्कूटर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। अगर हम बात करें कि ये मार्केट में अभी किस चीज़ को कौन कौन से स्कूटर को कंपटीशन दे सकता है, तो suzuki Bergman को भी बहुत ज़्यादा कड़ी टक्कर देगा। उसके अलावा भी कई स्कूटर हैं, लेकिन suzuki Bergman को सीधी सीधी इसकी टक्कर रहने वाली है। और अगर आप नेक्स्ट ईयर तक प्लान कर रहे हैं कोई स्कूटर लेने की, तो यार थोड़ा सा वेट कर लीजिए, ये स्कूटर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है। और दोस्तों इसका एक ड्रॉबैक हो सकता है, I am not confirm, लेकिन एक ड्रॉबैक हो सकता है, वो है इसका Price. क्योंकि देखिए इतने में तो हमारे भारत देश में आर वन फाइव जैसे कामयाब मोटरसाइकिल्स मिल जाती हैं, लेकिन जो स्कूटर का अलग मजा होता है और मोटरसाइकिल का अलग मजा होता है। देखिए मोटरसाइकिल ज़्यादा स्टाइलिश के लिए तो होती हैं, यानी लुक्स वगैरह के लिए होती हैं, लेकिन स्कूटर ज़्यादा प्रैक्टिकल होते हैं। और लेकिन इस स्कूटर में आपका बेनिफिट क्या है कि ये ज़्यादा प्रैक्टिकल भी रहेगा। एक तो आपका स्कूटर में काफ़ी ज़्यादा आपको कंफर्ट भी मिलेगा, आपको स्टोरेज कैपेसिटी भी मिलेगी, लेकिन साथ ही साथ अच्छा लुक भी मिलेगा और ऑफ रोडिंग भी कर सकते हैं। यानी अगर आपको लेह लद्दाख भी जाना है और कहीं और भी जाना है ऑफ रोडिंग के लिए, तो ये स्कूटर आपको उस चीज़ की बिल्कुल फुल आज़ादी देता है। तो चलिए दोस्तों आज वीडियो को यहीं पे अंत यानी एंड करते हैं। तब तक के लिए jai hind, vandey matram.